हमारी आर्म्ड फोर्सेस के लिए एक बहुत ही शानदार खबर सामने आ रही है because finally हमारी आर्म्ड फोर्सेस को भारत का जो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली non nuclear bomb है वो दोस्तों अब मिल चुका है। और ये वाला जो बॉम्ब है इसकी जो पावर बताई जा रही है कन्वेंशनली यूज जो टीएनटी बॉम्ब होता है उससे दो गुना से भी ज़्यादा इसकी पावर यहाँ पर बताई जा रही है। आप लोग देख पाएंगे ये खबर जो है आज सुबह ही सामने आई है, बिजनेस स्टैंडर्ड की ये खबर है। और इवन डेक्कन हेरल्ड की खबर को देखेंगे तो बताया जा रहा है कि ये वाला जो हमारा बॉम्ब जो कि फाइनली तैयार हो चुका है, जो कि हमारी अब आर्मी को मिल चुका है, ये हमारी आर्मी के लिए एक गेम चेंजर साबित होने वाला है। वैसे तो हम लोग इस बॉम्ब के बारे में सभी चीज़ों के बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि क्या-क्या एग्जैक्टली इसकी विशेषताएं हैं और क्या-क्या इसकी पावर है, लेकिन दो तीन कारणों की वजह से ये वाली खबर एक बहुत ही बड़ी खबर बन जाती है। नंबर वन, सबसे पहली बात तो ये वाला जो बॉम्ब तैयार किया गया है ये india के द्वारा दोस्तों इंडिजिनसली भारत की ही एक कंपनी के द्वारा इस बॉम्ब को तैयार किया गया है। नंबर टू, ये वाला जो बॉम्ब है इसकी पावर को एनालाइज करने के बाद बताया गया है कि ये दुनिया में it is among the most powerful non nuclear bombs in the world. इसके बारे में चर्चा मैं डिटेल में आगे करूंगा, बाकी बॉम्ब्स के साथ इसकी तुलना भी करूंगा और वहीं पर एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे it is actually one amongst the most powerful non nuclear bomb in the world. And अगर मैं इसकी तुलना भारत के सबसे खतरनाक बॉम्ब के साथ करूं तो आज की डेट में हमारी जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसका जो ये वॉरहेड है, इसके अंदर जो हमें बॉम्ब देखने को मिलता है उसकी जो लीथैलिटी या उसकी जो पावर अगर आप देखते हैं तो that is equivalent to डेढ़ गुना ऑफ टीएनटी। लेकिन जो अब हमने बॉम्ब तैयार कर लिया है वो दोस्तों two times lethality of TNT के बराबर देखने को मिलता है। बात करेंगे दोस्तों इस बॉम्ब के बारे में, किसने इसको बनाया है, कैसे कैसे ये हमारी आर्म्ड फोर्सेस के लिए गेम चेंजर साबित होने वाला है, एंड ऑल्सो इसका जो कंपैरिजन है वो हम लोग बाकी बॉम्ब्स के साथ भी करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। All right, directly coming to the point. So basically एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है हमारी आर्मी के लिए, because finally एक ऐसा non nuclear bomb है जो कि अब हमें मिल चुका है, एक ऐसा एक्सप्लोजिव है जो कि अब हमें मिल चुका है जिसकी जो लीथैलिटी या जिसकी जो पावर है वो टीएनटी से 2.01 टाइम्स की ज़्यादा पावर वाला हमें ये बॉम्ब देखने को मिलता है। जो लोग टीएनटी के बारे में नहीं जानते, आपको ब्रीफली बता दूं, टीएनटी एक बहुत ही लंबे टाइम से इस्तेमाल किया जाने वाला एक्सप्लोजिव है, जो कि ना केवल भारत बल्कि दुनिया की हर एक कंट्री है जो कि टीएनटी का इस्तेमाल करती है। टीएनटी का जो प्रिंसिपल होता है बहुत ही सिंपल सा प्रिंसिपल होता है। इसमें इस तरीके से केमिकल्स को मिलाया जाता है जिसमें कि सॉलिड जो है वो बड़ी जल्दी से गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और एक ब्लास्ट करता है और ये फिर वहाँ पे डैमेज कर देता है। अब दुनिया में जितने भी बॉम्ब बनते हैं उनको टीएनटी को रेफरेंस मानते हुए उनकी पावर को नापा जाता है इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि ये वाला जो बॉम्ब है आखिरकार टीएनटी से कितना ज़्यादा शक्तिशाली हमें देखने को मिलता है। खैर, कमिंग टू the bomb जो कि india में तैयार किया गया है, पहली बात इस बॉम्ब का जो नाम है, इसका जो टेक्निकल नेम है, इसको सेबेक्स टू यहाँ पे नाम दिया गया है और बनाने वाली जो कंपनी है ये जानी मानी कंपनी सोलर इंडस्ट्रीज की एक सब्सिडरी कंपनी है एक्सप्लोजिव्स india लिमिटेड, उसके द्वारा दोस्तों बेसिकली इस पर्टिकुलर बॉम्ब को यहाँ पे तैयार कर लिया गया है। सोलर इंडस्ट्रीज़ भी आपको ब्रीफली बता दूं, ये एक india बेस्ड कंपनी है जो कि india के लिए तो यहाँ पे बॉम्ब्स को तैयार करती ही है, लेकिन इसके कई सारे बॉम्ब्स इस तरीके से भी तैयार होते हैं जो कि बाहर के देशों में भी जिनको एक्सपोर्ट किया जाता है। खैर नाउ ये वाला जो बॉम्ब यहाँ पे तैयार किया गया है, ये कहा जा रहा है कि वंस ये वाला बॉम्ब हमारी indan army और इंडियन नेवी और एयरफोर्स के द्वारा इस बॉम्ब का इस्तेमाल शुरू होगा तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होगा कि जो भी हमारे आर्टिलरी शेल्स हैं, जो भी हमारे जो ट्रेडिशनल बॉम्ब्स हम लोग अभी तक यूज़ कर रहे थे, या फिर इवन जो भी हमारी जो मिसाइलें हैं उनके आगे जो वॉरहेड्स लगे हुए हैं, उन सभी का जो डिस्ट्रक्टिव पावर है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और हमें एक्स्ट्रा वेट को ऐड करना नहीं पड़ेगा। यही इसकी सबसे खास बात है that without adding extra weight हमारे जो अभी तक ट्रेडिशनली बॉम्ब्स और शेल्स और वॉरहेड्स का इस्तेमाल किया जा रहा था उसका दोस्तों जो डिस्ट्रक्टिव पावर है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। टू अंडरस्टैंड डिस्ट्रक्टिव पावर, यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया कि किसी भी बॉम्ब की हमें पावर को समझने के लिए हम आम तौर पर रेफरेंस लेते हैं कि ये टीएनटी से कितना ज़्यादा शक्तिशाली माना जाता है। india में जितनी भी मिसाइलें हैं, जितनी भी आर्टिलरी शेल्स हैं, उनका जो टीएनटी की तुलना में जो उनकी पावर है वो 1.25 टाइम्स या 1.3 टाइम्स के आसपास की देखने को मिलती है। अगर मैं india की मोस्ट पावरफुल कन्वेंशनल एक्सप्लोजिव की बात करूं तो ब्रह्मोस मिसाइल में देखने को मिलता है, जिसकी क्षमता टीएनटी से डेढ़ गुना के से आसपास देखने को मिलती है। लेकिन ये जो हमने बॉम्ब तैयार किया है this is 2.01 times more powerful than TNT, और इसीलिए कहा जा रहा है कि ये india का this is one of the most powerful non nuclear bomb जो कि india ने यहाँ पर तैयार कर लिया है। लेकिन कई सारे एक्सपर्ट्स यहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि ये केवल भारत का नहीं बल्कि पूरी दुनिया का one of the most powerful non nuclear bomb है। अब उसको समझने के लिए हमें समझना होगा दुनिया के जो अदर पावरफुल बॉम्ब्स हैं वो हमें कहाँ कहाँ देखने को मिलते हैं। आपने नाम सुना होगा अमेरिका का जो सबसे शक्तिशाली बॉम्ब है इसको कहा जाता है मदर ऑफ ऑल Bombs. इसका टेक्निकल नाम कुछ बहुत ही कॉम्प्लेक्स सा है, कुछ कोड नेम सा है, लेकिन इसको सिंपल भाषा में मदर ऑफ ऑल Bombs कहा जाता है। अमेरिका ने बहुत साल पहले इस बॉम्ब को तैयार किया था और इस बॉम्ब को अमेरिका के द्वारा 2017 अप्रैल के महीने में अफगानिस्तान में एक इस्लामिक स्टेट के खिलाफ इस बॉम्ब का इस्तेमाल भी किया गया था। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये दोस्तों इस मदर ऑफ ऑल Bombs की ये तस्वीर आपके सामने है। Now to understand कि क्या हमारा bomb mother of all bomb से पावरफुल है, दोस्तों मदर ऑफ ऑल Bombs की जो शक्ति है that is equivalent to कि ये 11,000 टीएनटी के बराबर का जो ब्लास्ट है वो करने की क्षमता रखता है। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट टू नोट ये बन जाता है कि ये जो 11,000 टीएनटी के बराबर का ये ब्लास्ट यहाँ पे कर पा रहा है, तो बॉम्ब भी तो देखिए कितना बड़ा है। इस बॉम्ब का जो वज़न है ये 10,000 किलोग्राम के आसपास का है और अगर मान लीजिए ये 10,000 किलोग्राम का जो बॉम्ब है ये 11,000 टीएनटी के बराबर का एक धमाका कर भी देता है, तो इसमें असल में जो पावर हुई that is only 1.1 times of TNT और हमारा जो बॉम्ब है वो असल में 2 टाइम्स ऑफ टीएनटी के बराबर की क्षमता यहाँ पे रखता है। तो अगर हम लोग बॉम्ब्स को पर केजी के हिसाब से निकालते हैं, ऑब्वियसली अगर india वाला बॉम्ब भी हम लोग भारी कर देंगे और बड़ा कर देंगे तो ऑब्वियसली वो भी उतनी बड़ी क्षमता यहाँ पर रख सकता है। लेकिन अगर पर केजी हम लोग टीएनटी के साथ उसकी तुलना करते हैं तो वहाँ पर हमारा जो ये वाला बॉम्ब है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन जाता है। अच्छा, अगर हम रशिया के बॉम्ब के साथ कंपेयर करें, उसके साथ कंपेयर करना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। रशिया के बॉम्ब को फादर ऑफ ऑल Bombs कहा जाता है और वो जो बॉम्ब कहा जाता है उसमें माना जाता है कि वो 44,000 टन्स ऑफ टीएनटी के बराबर का धमाका कर सकता है। उसकी तस्वीर देख लीजिए। ये दोस्तों बड़े-बड़े बॉम्ब्स हैं जो कि रशिया के द्वारा बनाए गए हैं और ये अगर 44,000 टन्स ऑफ टीएनटी के बराबर का धमाका करता है, लेकिन इसका वेट हमें मात्र 7,000 के आसपास देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो पर केजी टीएनटी से अगर तुलना करते हैं तो वो दोस्तों 6 टाइम्स के आसपास का आपको इसका जो पावर है वो देखने को मिलता है। तो यस, हमारा जो बॉम्ब है वो अमेरिका के मदर ऑफ ऑल Bombs से काफ़ी पावरफुल बन चुका है। फादर ऑफ ऑल Bombs से ऑब्वियसली बहुत कम पावरफुल है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह भी इंपॉर्टेंट टू नोट है कि फादर ऑफ ऑल Bombs के साथ कंपैरिजन करना भी सही नहीं होगा, because जो फादर ऑफ ऑल Bombs है वो असल में एक थर्मोबैरिक वेपन है। थर्मोबैरिक वेपन के केस में क्या होता है कि जो हथियार है, जो आपका जब बॉम्ब फटता है तो वो केवल आपका जो बॉम्ब है वो शॉक वेव से ही यहाँ पर धमाका नहीं करता, वो बल्कि हवा से भी ऑक्सीजन लेकर उसका इस्तेमाल करके भी अपना जो रेडियस है वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर देता है। तो ये बॉम्ब की असल में कैटेगरी ही अलग है, इसीलिए उसके साथ तुलना करना सही नहीं है। तो अब अगर हम देखें कि जो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि क्या जो india के द्वारा बनाया गया बॉम्ब है it is one of the most powerful bomb in the world, तो येस, अगर हम लोग non nuclear bombs की बात करते हैं तो येस, india के द्वारा जो बनाया गया ये वाला एक्सप्लोजिव है ये वाकई में it is one among the most powerful non nuclear bomb in the world. और इसी बेसिस पे कहा जा रहा है कि चूंकि ये बहुत पावरफुल है, there is a high chance कि आने वाले टाइम में इसका जो एक्सपोर्ट है वो भी हमें देखने को मिल सकता है। बाकी जो सेनाएं हैं दुनिया भर में वो भी इसका इस्तेमाल यहाँ पर कर सकती हैं। आप लोग इस पूरी चीज़ के बारे में क्या सोचते हैं हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा कि दोस्तों 2023 के एग्जामिनेशन में Unacademy के लर्नर्स के द्वारा बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया गया है। टॉप 10 में 4 एंड पूरी लिस्ट में 300 से भी अधिक लर्नर्स Unacademy के साथ जुड़ करके ही अपनी तैयारी को कर रहे थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ के कर सकते हैं। हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। सभी सेंटर्स में जीएस कोर्सेज के साथ साथ CSAT, essay writing, current affairs coverage, test series and one is to one mentorship जैसी सेवाएं भी अवेलेबल करवाई जाती हैं। अलॉन्ग विद that हम लोग आपके लिए करोलबाग सेंटर में अब ऑप्शनल कोर्सेज को भी लेकर आ चुके हैं। किसी भी कोर्स में एनरोल करना है सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर आप लोग फ़ोन भी कर सकते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay.